रिलीजन का प्रचार करो, कोई प्रॉब्लम नहीं करो, आपको भरोसा है तो। लेकिन आप अपने रिलीजन के प्रचार करते करते सामने वाले की हिस्ट्री, सामने वाले की सोशियोलॉजी, सामने वाले की फिलोसफी, सामने वाले का रंग, कलर, ये सब में चले जाते हो। ये क्या जरूरत है यार? अगर हम आपके में जाएंगे तो ऐसी ऐसी बातें आपके में हैं कि आप नहीं सह पाओगे। तो Islam needs to go through what we call reformation, self critical analysis, कि भाई बात तो सुनो, बात क्रिटिकली उसमें करो तो तुम। हर कौम गुजर चुकी है उससे, यहूदी गुजर चुके, क्रिश्चियंस गुजर चुके, हिंदूज गुजर चुके, सब गुजर चुके हैं सेल्फ क्रिटिकल एनालिसिस से। आप नहीं गुजरे हो। आपके यहाँ इसी को जरा सा कोई कुछ बात करे तो जो सर तन से जुदा, तो हाथ तन से जुदा, तो आंख सॉकेट से जुदा, तो बाल साला खोपड़ी से जुदा, हर बात पे यही है आपके यहाँ सोल्यूशन। कोई बात हो तो इन्हां नूं ਵੱਢ ਦਿਓ, इन्हां नूं काट दियो, यही सोल्यूशन हैगा। हम्म।
अभिषेक भाई, यही बात मैं आपसे कहने लगी थी कि क्या वजूहात है कि अगर हम मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान पर कभी कुछ देखें होता हुआ तो यहाँ pakistan के मुसलमान तो pakistan को सर पे उठा लेते हैं, रैलियां, प्रोटेस्ट, धरने और पता नहीं क्या कुछ सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा होता है कि हिंदुस्तान के हिंदुओं ने मुसलमानों पर ये कर दिया, वो कर दिया, जुल्म ढा दिया। आज जब मुसलमान इतना फ्रीडम रख के हिंदुस्तान के अंदर ये सब कुछ कर रहे हैं तो क्या वजूहात है कि pakistan के मुसलमानों को मुसलमान की गलतियां नहीं नजर आ रही? क्या सिर्फ फिर ये बात सच आज साबित हो रही है कि मुसलमान मुसलमान का ही भाई है और इस पर हम अमल करी जा रहे हैं, हमें और कोई धर्म का और कोई रिलीजियस का कोई और किसी चीज की परवाह ही नहीं रही, इंसानियत ही नहीं रही।
pakistan में मुसलमान नहीं रहते, किसने कहा आपको pakistan में मुसलमान रहते हैं? pakistan को मुसलमान कौन मानता है? तहरीक तालिबान pakistan को मानती है क्या? आपको अफगानिस्तान मुसलमान मानता है क्या? pakistan को कोई मुसलमान नहीं मानता सिवाय pakistaniyo के, ठीक है ना? आप समझ ले आप मुसलमान नहीं है। मुसलमान किस चीज से बनता है? मुसल्लम ईमान। आपको शरिया लॉ होना चाहिए आपके देश में, इलेक्शन नहीं होना चाहिए आपके देश में, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं होनी चाहिए आपके देश में, सब है आपके देश में। आप मुसलमान कहीं नहीं हो, आप सिर्फ एंटी हिंदू हो, ये बात स्पष्ट लिख लो। आपको अरबी समझ में आती है? नहीं आती है। आप अरब हो? नहीं हो। आप तुर्क हो? आप नहीं हो। आप हिंदू हो? आप हो, मगर आप कहोगे हम हिंदू नहीं है, हम bhartiya नहीं है। इंडियन भारत का दो टुकड़ा हुआ तो भाई एक आम को काटोगे तो दोनों हिस्सा आम ही निकलेगा कि एक आम निकलेगा दूसरा अमरूद निकलेगा। तो आपका एक अजीब दुनिया रहते है भैया। आप क्या मुसलमान कोई नहीं रहता, आप, आप सिर्फ हिंदू से नफरत करने वाली कौम है। और ये भारत में भी जो हमारे सारे मुसलमान भाई ऐसे नहीं है, मैं आपको बता दूं, हमारे बहुत से मुसलमान भाई अपने देश पे जान देने के लिए तैयार रहते हैं। और मैं कई ऐसे मुसलमानों को जानता हूँ, वो हो सकता है चुप रहते हो, तो ऐसी अगर एक घटना हो जाती है तो कई मुसलमान भाई हमारे आते हैं और वो हिंदुस्तान पे जान देने के लिए मुझसे भी ज्यादा ललायत है। तो ठीक है, इस तरीके के भी मुसलमान हैं, हम उनसे बात करेंगे, हमारे ही परिवार का हिस्सा है, हम उनको समझाएंगे। उनको कुछ लोगों ने बरगला दिया है, लेकिन मेरा पूरा यकीन है कि मैं उनसे बात, हम लोग उनसे बात करेंगे, एक सोसाइटी की तरह, बड़े भाई की तरह, छोटे भाई की तरह, एक ही समाज का हिस्सा है, बात खत्म हो जाएगी। थोड़े बहुत तो यार देखो, चार घर, एक घर में चार बर्तन होते हैं ना, तो टंग टंग होता ही है। आप अपने घर में, अच्छा एक बात बताओ, आपके घर में आप हमेशा खुश रहती हो अपनी मम्मी पापा से? कभी लड़ाई होती नहीं है? ऐसा तो नहीं हो सकता ना, बड़ा जबरदस्त लड़ाई होता हूँ। आपके बॉयफ्रेंड से क्या कभी लड़ाई नहीं होती? दिन भर प्यार ही प्यार चल रहा है कि बस मिस कर रहे हैं ये वो, कई बार भाई हर किसी से लड़ता है आदमी, तो हो गई हमारे यहाँ भी ये हिंसा। तो ये
अगर भाई हरियाणा केस अभी चल रहा है, क्या लगता है कि ये मेवात के अंदर जो इंसिडेंट हुआ है ये प्री प्लान है, किसी की साजिश है? क्योंकि सोशल मीडिया पर
हाँ, ये साजिश है, ये साजिश है भारत को विभाजित करने की। हमारे समाज में ये जो जिनको आप मेवाती मुसलमान कह रहे हैं ना, मेवाती मुसलमान आज से 20-25 साल तक 90% हिंदू रीति रिवाज करते थे। आज भी वो वो कहते हैं हम मेव हैं, वो कहते हैं हम श्री कृष्ण के वंशज हैं, हम श्री राम के वंशज हैं। उनको बर, दो, उनको किस एक आइडियोलॉजी है इंडिया में जो इंडिया की पुरातन जो कल्चर संस्कृति को वो करना चाहती है, खत्म करना चाहती है, लेकिन उनके अंदर ताकत नहीं है, वो उतने नंबर में नहीं है। तो वो जो है मुसलमानों को एक टूल बना देते हैं और मुसलमानों को जाके भड़काते हैं कि ये देखो ये तो मूर्ति पूजक हैं, ये वो हैं, ये वो हैं, ऐसे करके भाइयों में आग लगाते हैं। लेकिन एक बात जान जाइएगा, भारत में अगर एक में बात होता है ना, तो कई ऐसे भारत के मुसलमान हैं जो जरूरत पड़ेगी ना तो जान देंगे। ये बात हमारे यहाँ के हर मुसलमान हमारे यहाँ का ऐसा नहीं है। और ठीक है, थोड़ा बहुत हो जाता है, हमें दुख है, हम उनको समझाएंगे, हम उनको समझाएंगे कि आपको इस्लाम भारत में भारतीय इस्लाम चाहिए होगा, आपको भारत में अरबी वाला इस्लाम नहीं आप समझ सकते हो भाई। अब जैसे जो pakistan है, आप मुसलमान हो, आप कहीं से मुसलमान नहीं हो बेटा, आप कहीं से आपको इस्लाम का ई नहीं पता है। और अगर आपको इस्लाम लागू कर दिया जाए ना, तो सबसे पहले आप अपना जो है जीवन शैली वो करेंगे, आप लेंगे बुरके में। ये जो इंटरनेट बंद, आपसे कहें कि भैया ऐसा करो अनम जी, अब ये बेटा क्लोज करो, इंटरनेट बंद करो, घर में बैठो, बच्चे पैदा करो, महरम के साथ बाहर जाओ, अकेले मत बाहर जाओ, ये मेकअप नहीं करो, आप करेंगे ऐसा? तो आप, आप मुसलमान हैं? आप मुसलमान नहीं हैं, आप अरबी बोलते हैं, आपको चार पति मंजूर हो जाएंगे, आप, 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 अरे चार पत्नियां आपके पति की मंजूर होंगे आपको, आप एक्सेप्ट करेंगे कि आपका जो शौहर है वो आपके साथ एक और ले आए, एक और ले आए, आप रह लेंगी साथ में? नहीं रह पाएंगी भाई, नहीं रह पाएंगी। हैं आप हिंदू, लेकिन अरबी से बोलेंगे ना, वो, वो ट्रेंड होती है चीज में, कंडीशनड होती है। आप हमसे भाषा कर रहे हो, जरा किसी अरबी के प्रोफेसर को बैठा के बुलाइए ना, आप मुसलमान है तो अरबी बोलिए ना उनके साथ जरा।
आप हो हिंदू, आप हो भारतीय, हिंदू से मतलब ये नहीं कि आपको किसी भगवान की पूजा करनी है, आप करो अल्लाह में विश्वास, कोई नहीं करता, कोई नहीं कहता आपसे कि आप जा करके मूर्ति को पूजें। मूर्तियां हमारे लिए बहुत सम्मानीय है, हम तो मूर्ति का मतलब भगवान उसमें देखते हैं, हम भगवान को अपने मन में रखें या भगवान को अपने किसी आस्था में रखें, ये हमारा पर्सनल मैटर है। हम आपसे पूछते हैं कि भाई आप किसी की बात को क्यों मान रहे हो, उसकी क्या गारंटी है कि वो बात हुई थी कि नहीं हुई थी। हम तो नहीं पूछ रहे हैं आपसे, आप तो सिर्फ मान रहे हो ना कि हाँ सब सच है, सब सच है, क्वेश्चन पूछना नहीं चाहते। हमने तो नहीं पूछा कि भाई कौन बोला ये आपसे, कब की बात है, कहाँ का एविडेंस लाओ। तो कोई भी कोई कुछ भी लिख देगा, आप मान लेंगे क्या उसको? हम तो नहीं मानते ऐसी चीजों को। पॉइंट ये है कि ये सब आस्था का विषय है, आस्था पे चलने दीजिए। लेकिन जो ये आपको समझना पड़ेगा कि pakistan में मुसलमान नहीं रहते बेटा, pakistan में खाली हिंदुइज्म को खत्म करने, जो हिंदू प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो न चाहते हुए भी हिंदू हैं। क्यों? क्योंकि जिस भाषा को वो उर्दू कह के लिखते पढ़ते वो वो तो वो तो हिंदी है ना बेसिकली, संस्कृत के वर्ण है ना, उसमें क्या करोगी अब आप, क्या करोगी तुम, आप, मैं, हम, इसकी जगह क्या यूज कर लोगी? उर्दू के वर्ड यूज करोगी, क्या यूज कर लोगे आप बता दो? तुर्की वर्ड यूज कर लोगे आप, क्या कर लोगे उसमें? पॉइंट ये है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि आप हो 90% हिंदू, लेकिन आप जो है खाली ये बस बुत परस्ती नहीं करते हो, इसके अलावा आप सब हिंदू का काम करते हो। शादी करोगे आप तो दो दो तीन तीन दिन तक शादी के वो वो चल रहे हैं। कौन से जरा समाज में दो तीन दिन तक शादी का वो चलता है, जरा बताइए, जरा अरबों में जाइए जाइए और तुर्कों में चले जाइए, आपकी शादी होगी जब तो मेहंदी लगाएंगे हाथ में कि बिना मेहंदी की शादी कर लेंगी? मैंने तुर्कों को नहीं देखा कि वो मेहंदी लगा रही है, ये हमारे यहाँ होता है। शादी में ढोल वोल बजेगा कि बिना ढोल वोल के शादी हो जाएगी आपकी, एकदम शुद्ध, एकदम कोई म्यूजिक नहीं, कोई नाचना नहीं होगा ना, आपकी शादी होगी, बाकायदा भीड़ लगेगी, वो क्या हम लोग क्या वो ढोलकी बजती है, उसके बिना शादी नहीं होती। चार पांच दिन का वो रहेगा, हल्दी लगेगी कि बिना हल्दी के शादी होगी आपकी? हल्दी लगती है ना आपके यहाँ कि नहीं लगती हल्दी में शादी में? तो फिर ये सब ये अरबों में होता है, या अरब, जरा अरब की शादी जाके देखिए वो हल्दी लगाते हैं। तो भाई आपको एक अजीब सी फितरत सिखा दी गई है जहां आपको मुस्लिम बनना नहीं सिखाया गया, आपको ये सिखा दिया गया कि तुम हिंदू नहीं हो। आपको हमारी बुराइयां बताई गई हैं, अपने अपनी बुराइयां, हमारी भी नहीं है, अपनी बुराइयां, कि भाई तो हम ये गंदे लोग हैं, ये निक्के निक्के हैं, ये छोटे हैं। ये कहां से आ गया भाई इस्लाम में? जो निक्का है, जो छोटा है, जो गंदा है, जो काला है, वो मुसलमान नहीं बन सकता। बोलने से पहले सोचो यार, तुम इस्लाम कह रहे हो इक्वलिटी का नाम है, फिर एक ऐसी इक्वलिटी है कि जो निक्का निक्का है वो छोटा छोटा है, उसको मुसलमान नहीं मानते हो आप। तो ये बेटा आपको ना अपने आप पे लोगों से लड़ना पड़ेगा, ये आपको करना पड़ेगा, हम नहीं कर सकते आपकी बात कि भाई हमें जीने दो, तुम हमारे दिमाग में मत घुसो कि हमें किसको मानना है, हम आपको बहन मानते हैं, तो ये मेरी गलती है कि हम आपसे को बहन मान ले, तो हमारे आप में भाई बहन का संबंध नहीं हो सकता।
कौन सिखा रहा है ये कि अनम शेख हमारी बहन नहीं हो सकती? कौन सिखा रहा है कि हिंदुस्तान के जो लोकल जो मकामी नाम है, सिमरन हो गया, जसविंदर हो गया, जसप्रीत हो गया, ये नाम गंदे हैं और खाली अरबी नाम अच्छे हैं? ये कौन सा ईश्वर है, कौन सा अल्लाह ऐसा बोलेगा कि बेटा तुम्हारे एक नाम ही गलत होते हैं? ये नाम जो होते हैं वो भारतीय नाम गंदे होते हैं, वो वो जो है वो उसको वो नाम रख लोगी तो आप जो है नर्क में चली जाओगी या जहन्नम को मिल जाओगी। ये बोला क्या अल्लाह मियाँ ने? कहाँ लिखा है ये बात? आपका इस्लाम अलग ही चल रहा है, आप ना मुसलमान नहीं हो। I am so sorry. Dress है ये जो सलवार सूट पहना है आपने, दुपट्टा, ये सलवार सूट जो दुपट्टा ये इस्लामिक है कि हिंदू का है ये? आप चलिएगा मेरे साथ कभी एक दिन ना, हम लोग चला जाएगा सऊदी अरेबिया, उमरा पे चला जाएगा, तो जरा देखिएगा उमरे पे कितने लड़कियां वहां की लोकल ऐसा कपड़ा पहनती है जो आप पहन के बैठी हैं, ठीक है। और कभी एक बार हम लोग सेंट्रल एशिया चल लेंगे, वहां चल के देखेंगे कितने लोग ऐसा दुपट्टा और सलवार और पहनती है जो आप पहन के बैठी हुई हैं। और किसी दिन जरा दिल्ली आ जाइएगा तो देखिएगा जरा ऐसा कपड़ा कहाँ पहना जाता है। ये जिसको आप इस्लामी समझ के पहन रही हैं, ये कुफ्फार का कपड़ा है, ये कुफ्र वाले पहनते हैं अपने हमारे यहाँ, इसको कहते हैं सलवार समीज, दुपट्टा ही कहती है ना, अबाया तो नहीं कहती ना इसको, दुपट्टा ही कहती है ना। तो ये कुफ्फार का वर्ड है भाई दुपट्टा, हमारे यहाँ भी दुपट्टा ही कहते हैं उसको। अब क्या करिएगा? तो आपका तो मैं कह रहा हूं आप मुनाफिक हैं, आप हिंदू, आप मुसलमान नहीं है कहीं से, शरिया लॉ के अंदर भी रहती हैं आप। आपको आपने कहा है कि इस्लामिक ममालिक है आपकी, और इस्लामिक ममालिक में इलेक्शन करवा रही हैं आप, लाहौल बिला कुव्वत, अस्तगफिरुल्लाह। इस्लामिक जब कॉन्स्टिट्यूशन अल्लाह ने दे दिया, अल्लाह ने कुरान को, कुरान इज अ कॉन्स्टिट्यूशन, आप उसके ऊपर एक और कॉन्स्टिट्यूशन ले आई, अस्तगफिरुल्लाह। ये आप जो कर रही हैं वो ये हो सकता था कि भाई एक डॉक्यूमेंट बना दे कि हाँ कुरान हमारी असली किताब है, इसमें थोड़ा बहुत ये बातें होंगी, इस्लामिक लॉ होगा, लेकिन आपने तो कुरान के साथ साथ एक वो बना दी है, लॉ बनाने की इंस्टीट्यूशन। अब आपको लॉ की जरूरत है, जब जब अल्लाह मियां ने दीन मुकम्मल कर दिया तो अब आप लॉ कहाँ से बनाएंगी? लॉ तो आ चुके हैं सारे। आप मुसलमान नहीं हैं, आप मुनाफिक हैं।